नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार लोक सेवा आयोग के जरिए बिहार में एक लाख सत्तर हजार पदों पर शिक्षक भर्ती परीक्षा कराई गई, जिसका रिजल्ट भी आयोग के तरफ से जारी कर दिया गया था। लेकिन बीती रात आयोग ने 20 अभ्यर्थियों की नई सूची जारी की, जिसमें इस बात की जानकारी दी गई है कि बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा में ऐसे भी अभ्यर्थी परीक्षा दे रहे थे जो दूसरे के बदले एग्जाम में शामिल हुए थे। कुछ ऐसे थे जिनका बायोमेट्रिक मिसमैच हुआ और कुछ ऐसे थे जिनका आधार कार्ड सत्यापन नहीं हुआ। और इन अभ्यर्थियों को बीपीएससी ने फर्जी अभ्यर्थी बताते हुए इन पर पाँच साल का बैन लगा दिया है, यानी कि आगामी पाँच वर्ष तक ये प्रतियोगी परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। आपको बता दें कि इन 20 अभ्यर्थियों में 11 अभ्यर्थी वो थे जिनकी जगह पर दूसरे अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे, जिसमें रंजन कुमार गुप्ता, हरिप्रकाश, समीर राज, निरंजन कुमार, सरोज कुमार प्रसाद, राजाराम यादव, फूल कुमारी, मणिकांत कुमार, रितेश कुमार, मदन मोहन कुमार और गौरव कुमार जैसे अभ्यर्थियों की जगह पर दूसरे लोग परीक्षा में शामिल हुए थे। वहीं नौ अभ्यर्थियों को इसलिए बैन किया गया है क्योंकि आधार कार्ड के सत्यापन में वो असफल रहे, किसी का बायोमेट्रिक से फोटो मिसमैच हो गया तो किसी ने गलत पहचान बताई थी, जिसमें अंशु यादव और संजीत कुमार आधार कार्ड के सत्यापन में असफल रहे। मनीष कुमार, राकेश कुमार और शशि कुमार के बायोमेट्रिक से फोटो मिसमैच होने के बाद प्रतिबंध लगाया गया है। रामानंद कुमार, रंजन कुमार गुप्ता, विकास कुमार राय और विकास चंद्र यादव ने अपनी पहचान गलत बताई है। तो ऐसे में इन तमाम 20 अभ्यर्थियों की सूची आयोग के तरफ से जारी की गई, जिसमें साफ तौर पर कहा गया है कि ये अभ्यर्थी आगामी पांच वर्षों तक परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। तो फर्जी अभ्यर्थियों पर बिहार लोक सेवा आयोग ने कड़ा रुख अख्तियार करते हुए इन पर प्रतिबंध लगा दिया है। आपको बता दें कि आयोग के तरफ से रिजल्ट जारी किया गया है। रिजल्ट में गड़बड़ी की बात हर अभ्यर्थी के तरफ से कही जा रही है। आयोग के बाहर भी हमने प्रदर्शन खूब देखा है, तमाम नेताओं के भी बयान इसमें आ रहे हैं, खासकर डोमिसाइल नीति को लेकर भी कई तरह की बात कही जा रही है आगामी जो दूसरे चरण की परीक्षा है उसको लेकर। लेकिन वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव पटना के गांधी मैदान में 2 नवंबर को शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटने वाले हैं, उसकी भी तैयारी जोर शोर से चल रही है। और जो जानकारी मिली है उसके अनुसार बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा में सफल हुए पच्चीस हजार शिक्षकों को नियुक्ति पत्र गांधी मैदान में बांटा जाएगा। बिहार शिक्षक भर्ती में एक लाख बाईस हजार तीन सौ चौबीस अभ्यर्थी सफल हुए हैं, जिसकी जानकारी बीपीएससी के जरिए दी गई थी। लेकिन नियुक्ति पत्र का वितरण दो नवंबर को गांधी मैदान में है। ये पच्चीस हजार अभ्यर्थियों को ही नियुक्ति पत्र देंगे, लेकिन उसके अलावा अन्य जिलों में जो अधिकारी हैं वो शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटेंगे। तो एक तरफ शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटने की तैयारी है, वहीं दूसरी तरफ दूसरे चरण की परीक्षा से पहले बीपीएससी ने एक उदाहरण पेश करते हुए फर्जी अभ्यर्थियों पर बैन लगाना शुरू कर दिया है, ताकि आगे चलकर इस प्रकार की गड़बड़ी या फर्जीवाड़ा देखने को ना मिले। दूसरे चरण में अभ्यर्थी अभी से सतर्क रहें। अब आयोग का ये एक्शन फर्जी अभ्यर्थियों पर कितना रोक लगा पाएगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन अभी भी रिजल्ट को लेकर जो विवाद बना है वो पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।